देखो, इंडिया में 5G smartphone की डिमांड काफ़ी ज़्यादा है, मतलब काफ़ी सारे लोग 5G smartphone खरीदना पसंद करते हैं। अब देखो, दिक्कत वहाँ पे नहीं आती कि आप एक 5G smartphone खरीदना चाहते हो, आपके बजट में काफ़ी सारे 5G smartphone है। दिक्कत वहाँ पे आती है कि आपका एक बजट है लेकिन वहाँ पर कोई 5G smartphone नहीं है। मतलब आप 12,000 से ऊपर एक 5G smartphone ढूंढ रहे हो तो वहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। लेकिन जब बात आती है बारह के नीचे और स्पेशली दस हज़ार के नीचे, वहाँ पर कोई 5G smartphone नहीं है। तो इंडिया में बहुत सारे लोग हैं अभी के टाइम पे जो दस हज़ार के नीचे एक स्मार्टफोन खरीदते हैं और उनकी भी ख्वाहिश रहती है कि भाई दस हज़ार के नीचे कोई 5G smartphone आए और उसको हम परचेज करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब तक उस प्राइस सेगमेंट में कोई 5G smartphone नहीं था, तो लोगों को 4G smartphone ही खरीदना पड़ता था। लेकिन अब मुझे ऐसा लगता है कि ये चीज बदलने वाली है, मतलब दस हज़ार के नीचे भी अच्छे दिन आने वाले हैं, क्योंकि लावा अपना एक नया स्मार्टफोन लॉन्च करने वाला है, lava blaze 5G करके, जो कि दस हज़ार के नीचे होने वाला है और ये एक 5G smartphone होने वाला है। और ना कि सिर्फ 5G, इसमें हमें बाकी स्पेक भी काफी बढ़िया देखने को मिलने वाले हैं। तो इस फोन की बात करें तो देखो, इसके टीजर को लेकर, इसके फर्स्ट लुक को लेकर, इसके स्पेसिफिकेशन को लेकर और इसके कैमरा सैंपल्स को लेकर काफी ज्यादा इंटरनेट पे चर्चा चल रही है। और इस फोन की खासियत की बात करें तो देखो, दस हजार के नीचे फोन होने वाला है, लेकिन इसमें हमें ग्लास बैक मिलेगा। और इस इमेज में आप ध्यान से देखेंगे तो पीछे की तरफ आपको दो बड़े-बड़े कैमरा कटआउट्स मिलते हैं। तो यहाँ पर बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपको चार कैमरास देखने को मिलेंगे इस फोन में, एक हर एक कैमरा कटआउट में दो कैमरास, और साथ में यहाँ पर 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा भी होने वाला है। मतलब दस हज़ार के नीचे 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप और फ्रंट में आपको पंच होल डिस्प्ले मिलने वाला है। और इस फोन के कैमरा सैंपल्स की बात करें तो इनके जो प्रेसिडेंट है सुनील रैना, उन्होंने कुछ इमेजेस शेयर किए जो कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो काफी अच्छी इमेजेस इसकी हमें देखने को मिल रही है। और इस फोन के स्पेसिफिकेशन की बात करें तो स्पेसिफिकेशन भी इस फोन के काफी बढ़िया है, जैसे कि 6.78 इंचेस का एक FHD+ IPS LCD display होने वाला है, जिसमें 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट होगा। और यहाँ पर आपको मीडियाटेक का Dimensity 810 प्रोसेसर मिलने वाला है। मतलब जो प्रोसेसर हमें पंद्रह हजार के फोन में देखने को मिलता है वो अभी दस हजार के नीचे एक फोन में हमें देखने को मिलेगा, जो कि एक सिक्स एन एम का प्रोसेसर है, काफी ज्यादा बैटरी एफिशिएंट है। और साथ में माली जी फिफ्टी सेवन इसमें जीपीयू होने वाला है। तो अगर आपको गेमिंग करना पसंद है तो आप वो भी यहाँ पर कर सकते हो। और वेरिएंट्स की बात करें तो आपको eight GB plus one twenty eight GB तक का वेरिएंट मिलेगा और साथ में मेमोरी कार्ड का स्लॉट भी होने वाला है। जिन लोगों को ज्यादा स्टोरेज की रिक्वायरमेंट रहती है वो लोग मेमोरी कार्ड लगा के यहाँ पर स्टोरेज को भी एक्सपैंड कर सकेंगे। और इसके बाद बैटरी आपको पांच हजार एम एच की मिलेगी, थर्टी वोल्ट का चार्जर होने वाला है, तो बैकअप चार्जिंग स्पीड भी इस फोन में काफी बढ़िया होने वाली है। कैमरा की बात करें तो जैसे कि मैंने बताया क्वाड कैमरा सेटअप होगा, 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा होने वाला है, पांच मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, दो मेगापिक्सल का डेप्थ और दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस। सेल्फी लवर्स के लिए सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा होने वाला है। और आपको Android 11 out of the box मिलेगा, कहीं पर मेंशन है एंड्रॉइड 12, पता नहीं दोनों में से क्या होने वाला है। और साथ में near to stock Android experience भी इस फोन में मिलने वाला है, ऐसी भी यहाँ पर बात हो रही है। तो देखो, अगर दस हजार के नीचे फोन आता है, मतलब दस हजार से इसकी प्राइस स्टार्ट हो जाएगी इसका बेस वेरिएंट, तो मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा चेंज होने वाला है, मतलब बहुत बड़ी चीज होने वाली है। जो लोग दस हजार के नीचे फोन खरीदते हैं उनके लिए तो ये सबसे बड़ी गुड न्यूज है। और ये फोन लॉन्च कब होने वाला है, इस मंथ के एंड तक ये फोन लॉन्च हो सकता है, ऐसी बात चल रही है।
तो जब ये लॉन्च हो जाएगा तो पता चली जाएगा, मतलब जो चीज़ें अभी इंटरनेट पे चल रही है वो सच है या फिर नहीं। लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस है कि स्पेक तो यही होने वाले हैं, लेकिन प्राइस को लेकर यहाँ पर कुछ कंफर्म नहीं है। मतलब दस हज़ार भी हो सकती है, उससे एक हज़ार रुपये और महंगा भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादा चांसेस है कि हाँ दस हज़ार का हो सकता है। अगर ये फ़ोन दस हज़ार रुपये में आता है ना, तो भाई साहब जो लोग दस हज़ार के नीचे एक 5G smartphone खरीदना चाहते हैं या फिर अच्छा स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं, उनके लिए ये बहुत बड़ा ऑप्शन होने वाला है। बस यहाँ पर लावा की ब्रांडिंग को आपको थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा। तो आप मुझे नीचे कमेंट में बताओ कि इस स्मार्टफोन के बारे में आपकी क्या थॉट्स है, क्या आपको ऐसा लगता है कि हाँ ये स्मार्टफोन दस हज़ार के नीचे अगर आता है तो डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। हम मिलेंगे नेक्स्ट वाले वीडियो में।